नमस्कार, Mahadev classes में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए प्रैक्टिस सेट अपना नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट लेकर आई हूँ। आशा है सभी को पसंद आएगा। आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना वो आपकी मर्जी है। अगर आपको अच्छा लगे कीजिए, नहीं लगता मत कीजिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कोमोलिथोग्राफी क्या है? कोमोलिथो लिथोग्राफी के लिए प्रसिद्ध है, यानी कोमोलिथोग्राफी के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो वो है जॉर्ज बैक्सटर। कौन है? George Baxter. मैं आपको चार विकल्प भी दे सकती हूँ और टाइम वेस्ट, लेकिन मैं जो जल्दी से कम से कम समय में और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराना चाहती हूँ, इसलिए मैं जो हूँ आपको वन लाइनर रूप में जो है क्वेश्चन दे रही हूँ। स्पिरिचुअल इन आर्ट के लेखक कौन है? स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल इन आर्ट के लेखक है कंडिस्की, ठीक है। पेड़ पर चढ़ते हुए लंगूर, यानी पेड़ है उस पर जो कौन चढ़ रहे हैं? लंगूर चढ़ते हुए। ये चित्र कहाँ से मिला है? ये मिला है भीमबेटका से। कहाँ से मिला है? भीमबेटका से। भीमबेटका कहाँ पर है? एमपी में है। कहाँ पर है? एमपी में है। एमपी यानी मध्य प्रदेश में है, ठीक है। इसकी खोज की थी वाकणकर ने। किसने? वाकणकर ने। वाकणकर ने इसकी जो है खोज की थी। और ये कहाँ कहाँ प्रोफेसर थे वाकणकर? ये उज्जैन विश्वविद्यालय में, उज्जैन जो विद्यालय था वहाँ पर ये जो है प्रोफेसर थे। और कब की थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में की थी। किसकी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। यहाँ कुल कितने कितनी गुफाएं मिली हैं? यहाँ छः सौ गुफाएं मिली हैं। तो भीमबेटका से संबंधी मोटे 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 जो तथ्य थे वे मैंने आपको सब बता दिए। और दो सौ पिछहत्तर में क्या मिले हैं? चित्र चित्र मिले हैं, ठीक है। आ, आगे आगे का नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अप्सरा अप्सरा चित्र। अप्सरा कौन सा? जो अप्सरा जो चित्र है वो अजंता का चित्र जो है ये कौन सी गुफा को इसकी जो है क्या माप है? तो इसकी माप है चौंतीस गुना पच्चीस। कितनी है? चौंतीस गुना पच्चीस। वृक्ष पर चिड़िया और शाखाओं में नग्न बालक, यानी वृक्ष पर तो चिड़िया है और और जो शाखा है यानी उनकी डाल है उस पर क्या बैठा है? नग्न बालक बैठे हैं। तो ये चित्रण कहाँ पर हुआ है? जोगीमारा में हुआ। कहाँ पर हुआ? जोगीमारा में हुआ। इसका जोगीमारा का समय कितना बताते हैं? इसका समय जो है तीन सौ ईसा पूर्व का बना बताते हैं, तीन सौ ईसा पूर्व का। और ये कहाँ पर है? ये रामगढ़ की पहाड़ी में, रामगढ़ की रामगढ़ की पहाड़ी में स्थित है। कौन? जोगीमारा गुफा है। कहाँ पर है ये? छत्तीसगढ़ में।
छत्तीसगढ़ में। पहले कहाँ थी ये? पहले मध्य प्रदेश में आती थी, लेकिन वर्तमान में किसमें आती है ये? छत्तीसगढ़ में आती है। और ये सबसे प्राचीन जो है नाट्यशाला भी कहते हैं इसे। और ये किसकी? वरुण देवता का मंदिर बताते हैं, कुछ शतनुका दासी से संबंधित बताते हैं इसे, ठीक है। तो सबका जो है अलग अलग मत है, कोई जैन धर्म से बताता है, कोई बौद्ध धर्म से, लेकिन जो जैन है वो सर्वमान्य है। बाघ गुफाओं के निकट स्टेशन है, यानी बाघ की जो गुफाएं हैं उनके निकट जो है कौन सा स्टेशन थे है, तो कौन है? मुहू। एक बार ये क्वेश्चन जो अजंता का पूछा गया था कि अजंता के निकट कौन सा स्टेशन है, तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने ये नया क्वेश्चन एकदम खोज करके निकाला कि हो सकता है नेक्स्ट टाइम जो है बाघ की गुफा के निकट जो है ये आपसे क्वेश्चन पूछ ले। स्पीक आउट चित्र किसका है? स्पीक आउट चित्र जो है ये कृष्ण खन्ना का है। किसका है? कृष्ण खन्ना का है। अगला क्वेश्चन है कैटेकाम्ब का संबंध है, जो कैटेकाम्ब का संबंध है वो ईसाई कला से है। किससे? ईसाई कला से। लाओकून क्या है? लाओकून जो है एक मूर्ति है। लाओकून क्या है? ये जो है एक मूर्ति है। अंग्रेज युवा, इसे अंग्रेज युवा भी बोल देते हैं और युवा अंग्रेज भी बोल देते हैं। ये चित्र किसका है? तो ये बनाया है टीसीएन ने। किसने बनाया है? टीसीएन ने। नेक्स्ट नेक्स्ट है भारत में प्रथम निर्मित रंगीन फिल्म कौन सी है? यानी भारत में जो सबसे पहले रंगीन फिल्म बनी थी तो वो थी किसान कन्या। क्या थी? कि जो थी हमारी किसान कन्या। नेक्स्ट है हमारा गु, गुजरी महल ग्वालियर में इसका निर्माण किसने कराया था? गुजरी महल में क्या स्थित है? इसमें जो है बाघ गुफा की प्रतिलिपियां स्थित है, रखी हुई हैं सुरक्षित। किसमें? बाघ गुफा में। किसकी प्रति की प्रतिलिपि की प्रतिलिपि जो है ये किसमें? बाघ वो इसमें बाघ गुफा में सुरक्षित है, ठीक है। तो ये जो है इस महल का किस किसने निर्माण कराया था? गुजरी महल जो था ग्वालियर में, ये कराया था मानसिंह में। तो दो तीन क्वेश्चन हो गए। पहला कि गुजरी महल कहाँ है, तो आपका आंसर होगा ग्वालियर में। किसने निर्माण कराया था? राजा मानसिंह में। और बाघ की प्रतिलिपियाँ कहाँ रखी हैं? तो गुजरी महल में, ठीक है। जहाँ बाघ की प्रतिलिपियाँ रखी हैं गुजरी महल, वो कहाँ स्थित है? ग्वालियर में। तो इतने क्वेश्चन इससे बन जाएंगे आपके। फिर है अगला, दुर्गा नामक श्रृंखला जो है किसने बनाई थी? तो दुर्गा नामक श्रृंखला जो है ये विकास भट्टाचार्य ने बनाई थी। तो विकास भट्टाचार्य के बारे में ये कहा जाता है कि ये कैसे थे? अति यथार्थवादी। क्या क्या थे? अति यथार्थवादी थे। लेकिन इनकी जो ये दुर्गा सीरीज जो है ये क्या, ये अति यथार्थवादी नहीं है, बल्कि कैसी है? ये यथार्थवाद में बनी हुई है।
यथार्थवाद में। अगला है question, my mother and me, क्या है? माई मदर एंड मी, ये जो कृति है ये है सुबोध गुप्ता की है। किसकी है? सुबोध गुप्ता की है। धर्मपद पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये धर्मपद पुरस्कार जो है चित्रकला और मूर्तिकला दोनों के क्षेत्र में दिया जाता है। Young women with a water jug, ये जो एक चित्र है young women with a water jug, ये जो है जान वर्मियर का है। किसका चित्र है ये? जान वर्मियर का चित्र है। यूसुफ की नीलामी चित्र जो है ये किसने बनाया? तो यूसुफ की नीलामी जो चित्र है ये मुगल काल का है। किसका है? मुगल काल का है। और ये ये जो बना है ये शाहजहाँ के समय में बना है। किसके? शाहजहाँ के समय में। और इस चित्र को जो है फ़कीर उल्ला जो थे उन्होंने बनाया था। तो एक क्वेश्चन से आपके तीन क्वेश्चन निकल गए यहाँ। अगला है, अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में बस से गिरकर किसकी मृत्यु हुई थी? यानी दिल्ली में जो बस से गिरने के कारण से किस चित्रकार की मृत्यु हुई थी? तो वो हुई थी सैलोज मुखर्जी की। किसकी हुई थी? सैलोज मुखर्जी। इसमें यह भी पूछा जाता कि सैलोज मुखर्जी कैसे हैं? तो ये प्रभाववादी है। कैसे हैं? प्रभाव भाववादी हैं, ठीक है। और इनको रंगवादी भी कहते हैं, रंगवादी। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है सैलोज मुखर्जी से कि ये किस तरह के कलाकार हैं। तो ये प्रभाववादी भी है और रंगवादी भी है। तो आशा है आप सभी को जो है ये प्रैक्टिस सेशन पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद।